नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, इस चैनल पर मैं टाइपिंग के कोर्स चलाता हूँ, टाइपिंग के टिप्स देता हूँ। अगर आप हिंदी टाइपिंग सीखना चाहते हैं या फिर इंग्लिश टाइपिंग सीखना चाहते हैं फ्री में घर बैठे, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, पाँच मार्च दो हज़ार तेईस को kanisth sahayak का पेपर हुआ था। आपने कट ऑफ के लिए बहुत सारे वीडियो देख लिए होंगे, आप उस हिसाब से अपना आकलन लगा लेना कि आपको टाइपिंग सीखनी चाहिए या नहीं सीखनी चाहिए। मैं बस आपको इतना बताना चाहता हूँ कि टाइपिंग किस प्रकार से होगी और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप टाइपिंग को सीख सकते हो। अगर आप kanisth sahayak की typing test देने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। सबसे पहले तो जो आपका टाइपिंग होगा वो स्क्रीन टू स्क्रीन होगा, मतलब कंप्यूटर पे आपको मैटर मिलेगा। आधी स्क्रीन पर आपका मैटर्स होगा और आधी स्क्रीन पर आपने टाइप करना होगा। ये एक अच्छी बात है कि इसमें पेज से देख के टाइप नहीं करना है, स्क्रीन टू स्क्रीन करना है, तो इसमें थोड़ा सा फ़ायदा मिल जाता है। अब कीबोर्ड में देख लेते हैं, आपकी जो बैक स्पेस है वो काम करेगी। बहुत कई चीज़ें होती हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा चीज़ें अपने अपने दिमाग पे लोड डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी चीज़ों का आपने सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। जो मेन मेन चीज़ है जो टाइपिंग के लिए, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। ज़्यादा चीज़ें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। टाइपिंग के लिए जो मेन मेन जानकारियाँ होती हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। स्क्रीन टू स्क्रीन आपकी टाइपिंग होनी है। कीबोर्ड में आपका बैक स्पेस काम करेगा। कुछ अगर गलत हो जाता है तो आप बैक स्पेस को दबा पाएंगे। हिंदी की टाइपिंग होगी, नोटिफिकेशन में साफ दिया हुआ है, हिंदी की टाइपिंग होगी और इंग्लिश की वैकल्पिक रहेगी। आप इंग्लिश की टाइपिंग जो कोई छोड़ना चाहता है तो इंग्लिश की छोड़ सकता है, हिंदी की देनी होगी टाइपिंग। और अगर जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, अगर वहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग अनिवार्य लिखा हुआ है तो उस कंडीशन में इंग्लिश की टाइपिंग भी देनी होगी, ठीक है। लेकिन जो लोग हिंदी और इंग्लिश की दोनों टाइपिंग जानते हैं और दोनों typing test देते हैं तो उनके लिए और भी अच्छी बात है। देखिए, हिंदी टाइपिंग में जो आपका फ़ॉन्ट रहेगा वो कुर्तिदेव ज़ीरो वन ज़ीरो रहेगा फ़ॉन्ट। इस फ़ॉन्ट को आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसी फ़ॉन्ट में आप अभ्यास कर सकते हैं घर पे। इंग्लिश टाइपिंग में फ़ॉन्ट कोई मैटर नहीं करता है, कोई सा भी फ़ॉन्ट हो, ज़्यादा आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। फ़ॉन्ट का साइज भी आपका नॉर्मल रहता है देखने में, ऐसा नहीं है कि आपको दिखेगा नहीं। इस टाइप की चीज़ें बहुत ज़्यादा आपने, आपने गौर करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो आपका ये इंग्लिश की जो हिंदी की जो टाइपिंग होगी उसमें चार हज़ार के डी पी एच मांग रखा है। अब आसान शब्दों में आपको कहूँ तो चौदह की स्पीड चाहिए, चौदह शब्द प्रति मिनट की आपको स्पीड चाहिए। ये स्पीड कैसे निकलती है? के डी पी एच से मतलब है कि की डिप्रेशन पर आवर, जैसे चार हज़ार की दबाने हैं एक घंटे में आपने चार हज़ार की दबाने हैं। अगर इसको कैलकुलेट करेंगे हम मिनट के हिसाब से तो समझ लीजिए कि आपके तेरह पॉइंट थ्री थ्री ऐसे ये निकल कर आएगी स्पीड। तो आप आसान तरीके से समझने के लिए चौदह की स्पीड मान सकते हैं कि चौदह की स्पीड हिंदी में मांग रखी है और सत्ताईस की स्पीड इंग्लिश टाइपिंग में मांग रखी है।
तो चौदह की स्पीड अगर मैं और टाइपिंग से तुलना करूँ, जैसे एसएससी की जो टाइपिंग होती है या दूसरे विभागों में जो टाइपिंग कराई जाती है, उससे अगर मैं इस टाइपिंग की तुलना करूँ तो ये कुछ भी नहीं है, बहुत बहुत ही आसान टाइपिंग है ये। क्योंकि और जो टाइपिंग होती है वहाँ हिंदी की टाइपिंग तीस की स्पीड मांगते हैं और इंग्लिश की पैंतीस की स्पीड मांगते हैं। यहाँ पर हिंदी की टाइपिंग में चौदह की स्पीड मांग रखी है और इंग्लिश की टाइपिंग में सत्ताईस की स्पीड मांग रखी है। तो आप इसी से अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी कम स्पीड मांगी है, ठीक है। और एक्यूरेसी 95% एक्यूरेसी आपकी होनी चाहिए, ठीक है। उसके अगर उससे ज़्यादा अगर गलतियाँ होती हैं तो प्रत्येक एक गलती में समझ लीजिए कि आपका एक शब्द कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं आसान तरीके से। शब्द से मतलब है कि पांच बटन अगर दबाते हैं तो उसको ये एक शब्द मान लेते हैं। कीबोर्ड में अगर पांच बटन दबे आपके तो एक शब्द उसको मान लिया जाता है, चाहे वो स्पेस ही क्यों ना दबाओ, चाहे कोई सी भी की उसमें दबेगी तो वह पांच बार दबने पर एक वर्ड मान लिया जाता है। तो आप स्पीड का समझ गए होंगे कि स्पीड इसमें कितनी मांग रखी है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप ये देखने की ज़रूरत नहीं है आपको। टाइमिंग देख लीजिएगा, आपको दस मिनट में, दस मिनट की आपको टाइमिंग मिलेगी। दस मिनट में आपने वो पैराग्राफ टाइप करके देना होगा। तो जो मेन मेन जानकारियाँ हैं इस टाइपिंग से जुड़ी हुई वो मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। ये जो मेन चीज़ें हैं ये जो आपको पता होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा अपने दिमाग पे आपने बहुत सारी चीज़ों को डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत कन्फ्यूज़न आपको नहीं करनी है, आपने टाइपिंग में लग जाना है। अब टाइपिंग सीखनी कैसे, अगर आपके नज़दीकी कंप्यूटर कोई सेंटर है, आप वहाँ टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो वहाँ भी सीख सकते हैं और उसके बाद भी आप मुझसे टाइपिंग के लिए गाइड गाइडेंस ले सकते हैं। कोई भी दिक्कत आती है टाइपिंग में, स्पीड बढ़ाने में एक्यूरेसी सही नहीं होती है, तब भी आप मुझसे गाइडेंस ले सकते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। या फिर आप डायरेक्ट आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं, technical parchhai मेरे चैनल का नाम है। इस चैनल को आप सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं कि आपको टाइपिंग सीखनी है, हिंदी टाइपिंग सीखनी है, इंग्लिश टाइपिंग सीखनी चाहिए सीखनी है, आप ये मुझे कमेंट कर सकते हैं। और आप चाहें तो मेरे चैनल के लोगों पे क्लिक करें और सीधे प्ले लिस्ट पे चले जाएं। आप प्ले लिस्ट पे जाओगे, वहाँ आपको हिंदी टाइपिंग कोर्स के फुल वीडियो मिल जाएंगे, पूरा कोर्स मिल जाएगा वहाँ पे आपको। डे वन से आप शुरू करना, डे वन में जो बता रखा वो करना, फिर डे टू में जो बता रखा वो करना, उस प्रकार से आप करते जाओगे, घर पे बैठे आराम से टाइपिंग सीख जाओगे। और इंग्लिश टाइपिंग के भी पूरे कोर्स आपको पूरा कोर्स मिल जाएगा आपको प्ले लिस्ट पे, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री में वीडियो देखकर टाइपिंग सीख सकते हैं। एक कीबोर्ड ले आना, ढाई सौ तीन सौ रुपये वाला नॉर्मल सा एक कीबोर्ड ले आना, उसी कीबोर्ड को आप अपने फ़ोन से जोड़कर आराम से टाइपिंग सीख सकते हो। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो बहुत अच्छी बात है, अगर कंप्यूटर नहीं है तो एक लगभग पचास रुपये की एक डिवाइस आती है, वो जो कीबोर्ड से फ़ोन को कनेक्ट कर देती है, वो कनेक्टर आप ले आना, और कीबोर्ड ले आना, तो उससे आप आराम से घर बैठे फ़ोन से ही इंग्लिश टाइपिंग सीख सकते हो। और हिंदी टाइपिंग के, के लिए आपने एक डब्ल्यू पी एस ऑफिस आपने इंस्टॉल कर लेना मोबाइल में, उसमें आप कुर्तिदेव के फ़ॉन्ट लोड करोगे तो उस प्रकार से आप कुर्तिदेव टाइपिंग भी फ़ोन में सीख सकते हो। दोस्तों कैसे अगर अगर आपको फ़ोन में टाइपिंग करने में कोई दिक्कत आती है ना, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दो वीडियो मिल जाएंगे। हिंदी टाइपिंग कोर्स के लिए भी एक वीडियो मिल जाएगा और इंग्लिश टाइपिंग कोर्स के लिए भी एक वीडियो मिल जाएगा, कैसे किस प्रकार से आपने फ़ोन से टाइपिंग करनी है, पूरा बहुत विस्तार से उसमें बता रखा है। अगर कोई दिक्कत आती है तो उन वीडियो को देख लेना या फिर मुझे कमेंट कर सकते हो आप। तो दोस्तों टाइपिंग के लिए जो जो भी मेन चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी हैं। अब मैं बहुत ज़्यादा विस्तार नहीं दूंगा इसमें, ठीक है। कोई दिक्कत आती तो आप मुझे कमेंट कर देना। अगर बहुत ज़्यादा लोग जैसे जुड़ते हैं और वो टाइपिंग के लिए कहते हैं तो रोज़ सुबह दस बजे मैं लाइव आके भी आपको टाइपिंग करके दिखाऊंगा। उससे आप अपने घर पे टाइपिंग करोगे तो उस प्रकार से आप टाइपिंग करोगे तो उससे भी आपको हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं टाइपिंग से जुड़ी हुई। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।